नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Ankit Yadav. आज मेरे सामने गाड़ी खड़ी है Hyundai verna 2023, जिसका हम सभी को बेसब्री से इंतज़ार था। फोटो में एक गाड़ी बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही थी, लेकिन सामने से और ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रही है। कनेक्टिंग फुल एलईडी डीआरएल्स इसको बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव बना रही हैं। 21 मार्च को इस गाड़ी की लॉन्चिंग थी और उसी दिन हम पहुंच गए शोरूम। ये वीडियो आपको दूसरे दिन मिलेगी। अब बात करें इसकी डायमेंशन के बारे में तो सत्रह सौ पैंसठ एम एम इसकी विड्थ इस बार Hyundai ने ऑफर की है। लेंथ और इसका boot space and wheel base बड़ा है पिछली बार से। लेंथ की बात करें पैंतालीस सौ पैंतीस एम एम इसकी लेंथ है। व्हील बेस की बात करें तो छब्बीस सौ सत्तर एम एम, जो कि मतलब होंडा सिटी वगैरह इन सबसे ज़्यादा हो गया। हाइट की बात करें तो चौदह सौ पचहत्तर M M. And boot space की बात मैं तभी करूंगा जब मैं इसकी बूट स्पेस आपको दिखाऊंगा। ABS with EBD traction control, front and rear parking sensor and six airbags के साथ Hyundai ने इस गाड़ी को मार्केट में उतारा है। ये गाड़ी कहीं ना कहीं मार्केट में एक अपनी अलग जगह बनाने वाली है। पिछली Verna भी अपनी अलग जगह बनाई हुई थी। बात करें इसके रियर लुक के बारे में, जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव है, क्योंकि इसकी H shaped connecting tail lamps इसको बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाती हैं। रियर लुक इसका मतलब किसी एक मर्सिडीज़ जैसी गाड़ी से कंपेयर आप कर सकते हैं। ये Verna की बैजिंग है एंड 1.5 turbo इंजन है इसका, जो कि हमें 160 बीएचपी पावर एंड दो सौ तिरपन एन एम टॉर्क देता है। R sixteen diamond cut alloy wheels के साथ इस गाड़ी की परफॉर्मेंस बहुत ज़बरदस्त होने वाली है। डिफॉगर भी हैं पीछे, ये आप देखिए, और शार्पन एंटीना ऊपर हमें मिल जाता है। गाड़ी नो डाउट बहुत प्यारी है यार, सारी स्पेसिफिकेशन इसमें मिलने वाले हैं। और ये यार इस पर से तो नज़र ही नहीं हटती है। आप देखिए कितना प्यारा लग रहा है। और ये बीच में डॉटेड जो हैं ये जलने के बाद ओ हो हो, ये आप देखिए क्या लग रही हैं, काफ़ी शानदार लग रही है पीछे से ये गाड़ी। और ये देखिए बूट स्पेस इसका, जिसकी कैपेसिटी है 528 लीटर का, मतलब आराम से आप सामान रखिए खूब सारा। Hyundai ने काफ़ी स्पेस हमें दिया है। अब चलते हैं और बात करते हैं इसके interior के बारे में। सबसे पहले इसके डैशबोर्ड पर नज़र देते हैं हम। इसका डैशबोर्ड पहले से और सारी गाड़ियों से डिफरेंट है, क्योंकि इसमें थोड़ा सा कर्व Hyundai ने ऑफर किया है, जो कि कहीं ना कहीं ड्राइवर ओरिएंटेड कार बन जाती है। ये 10.25 इंचेस का इसका इंफोटेनमेंट सिस्टम है, ये एसी सिस्टम है और ये है वायरलेस चार्जर, जिससे आप फ़ोन चार्ज करिए, और ये जाली है जो कि आपके फ़ोन को ठंडा रखेंगी। मैनुअल ट्रांसमिशन में ये गाड़ी है, तो आप इसका गियर नॉब देख सकते हैं। ये है हैंड रेस्ट जो कि एडजस्टेबल है और इसमें स्टोरेज भी है, आपको सामान रखना चाहें तो। बात करेंगे इसके एसी वेंट्स के बारे में, तो बहुत ही स्लीक डिज़ाइन है इसका, जो कि कहीं ना कहीं एक रेसिंग कार जैसा एक लुक दे रही है। अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा है इस गाड़ी का। पर्पल लाइटिंग देख रहे हैं ना दोस्त, ये है आपकी एम्बिएंट लाइटिंग, इसके बारे में भी मैं बात करूंगा। उससे पहले आप देख सकते हैं ये 10.25 इंचेस का इसका इंफोटेनमेंट सिस्टम है और ये नीचे है एसी वेंट्स और एसी कंट्रोल सारे टच स्क्रीन है टोटल। और ये वायरलेस चार्जर, ये मैनुअल हमारा गियर नॉब मिल गया है। ऑटोमेटिक में भी ये गाड़ी आती है, ये हैंड ब्रेक। और अब इसको चालू करके हम दिखा देते हैं आपको। और इससे पहले मैं आपको बताऊं कि ये है आपकी एम्बिएंट लाइटिंग, जो कि चौंसठ कलर कॉम्बिनेशन में आती है। तो मतलब ये मर्सिडीज़ बना दी अब Hyundai वालों ने।
अब गाड़ी को चालू करके हम आपको दिखाते हैं कि कैसा इसका सिस्टम सारा लगेगा चालू होने के बाद। और ये आप देखिए, ये है इसका start stop button, push button start है ये, जो कि अब सारी गाड़ियाँ अक्सर आ रही हैं। और ये आप देख सकते हैं इसका इंफोटेनमेंट सिस्टम। और ये है इसका, जूम करके मैं आपको एक मिनट दिखाता हूँ, ये है इसका डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर और ये है इसका इंफोटेनमेंट सिस्टम जो कि टच स्क्रीन है और नीचे सारा टच स्क्रीन है ये, ये भी मतलब आप एसी वगैरह भी सब टच से ही यूज़ करेंगे, जैसे मैं आपको अभी दिखा रहा हूँ। एट स्पीकर आते हैं बॉस के, तो एक बार गाना सुन के हम ज़रूर देखते हैं कैसा लगेगा। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि बॉस के इसमें स्पीकर मिल जाएंगे आपको, आठ स्पीकर हैं, मैं आपको फिर से बता दूं। और ये हैं सारे कंट्रोल सिस्टम विंडोज़ के। अब ये है लेदर, लेदर रैप्ड है और ये है प्लास्टिक। सीट भी वेंटिलेटेड सीट्स हैं। पहले बात करेंगे एडजस्टमेंट की, तो इससे हम हाइट एडजस्ट कर सकते हैं और वेंटिलेटेड सीट्स हैं बोथ ड्राइवर और को पैसेंजर की भी। ये है इसकी सनरूफ जो कि मुझे छोटी लगी, आपको कैसी लग रही है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। इसके बाद हम बात करेंगे इसके रियर लुक के बारे में। रियर interior में हम आ जाते हैं और ये देखिए, मैं इसमें बैठ के आपको दिखाता हूँ कि कितना आपको थाई सपोर्ट मिलेगा। थाई सपोर्ट ठीक लगा मुझे क्योंकि मेरी हाइट 5'11 है और ये लेग रूम भी मुझे ठीक लगा। हाइट की बात करें तो यहाँ भी मेरे ये ठीक ही है। इसमें मैं आपको बता दूं कि इसमें मैनुअल कर्टन्स आते हैं जो कि हम मैनुअली इसको आप एडजस्ट कर सकते हैं। आपको हटाना है तो ऐसे हट जाएंगे और लगाना है तो इस तरह से आप लगा भी सकते हैं। अब बात करेंगे इसकी, एक मिनट में अपने हाथ में कैमरा ले लूँ और बात करें इसके अब एसी वेंट के बारे में, तो पीछे रियर एसी वेंट इस तरह से हैं और चार्जिंग पॉइंट हैं दो, सी टाइप चार्जिंग पॉइंट आपको मिलेंगे और फ़ोन रखने की आपको जगह मिल जाएगी नीचे। आगे एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाएगा और आप पीछे से डैशबोर्ड देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है ये। नो डाउट काफ़ी अच्छी लगेगी ये गाड़ी, मार्केट में तहलका तो भाई ये मचाने वाली है नो डाउट। इस गाड़ी का नाम है Verna 1.5 turbo G D I M I S X model, जो कि टॉप मॉडल से एक मॉडल नीचे है, जिसकी कीमत है चौदह लाख तिरासी हज़ार रुपये। ये एक्स शोरूम price है। बेस मॉडल की बात करें तो दस लाख नब्बे हज़ार रुपये ex showroom price base model की कीमत है, वहीं पंद्रह लाख निन्यानवे हज़ार टॉप मॉडल की कीमत है। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं। इस वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.